चूहे हर किसी के घर में आते हैं और इनके भगाने के लिए हम बहुत ज़्यादा प्रयास करते हैं कि ये भाग जाए, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं भागते। और क्या होता है फ्रेंड कि हमारे बहुत सारे ऐसे बर्तन होते हैं जो इसको रात में ये जूठा कर देते हैं और बहुत सारे कपड़े होते हैं ये इसको कुतन देते हैं और फ्रेंड इससे हम लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है और खाने वाला चीज़ भी ये जूठा कर देते हैं फ्रेंड, जिससे हमारे शरीर के लिए ये बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। इससे बहुत सारी बीमारियाँ हमको हो सकती हैं। तो फ्रेंड, इसको भगाने के लिए बहुत ही यूनिक टिप्स लेके आई। इसको एक बार करेंगे, आपके घर पर मुड़कर ये चूहे कभी भी देखेंगे नहीं। बहुत ही अच्छी रेमेडी है फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इस तरह के जो सेल होते हैं वो तो हर किसी के घर में ईजिली मिल जाते हैं। आपको नया सेल बिल्कुल भी नहीं लेना, जो सेल ख़राब हो चुका है आप वहाँ पर इसको ही यूज़ कीजिएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये सेल एकदम से ख़राब हो चुका है। आज मैं उसका ही यूज़ बताऊंगी। हंड्रेड परसेंट फ्रेंड आपके घर पे जितनी भी चूहिया होंगी खाकर दोबारा आपके घर पर मुड़कर भी नहीं देखेंगी।
इसको
बहुत ही अच्छी मैं रेमेडी आप सबको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है फ्रेंड, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और मेरा वीडियो फुल वॉच करना है, जो आप समझ पाएँ कि इसको कैसे कैसे यूज करना है और इसके लिए आपको और क्या क्या लेना है। और हाँ फ्रेंड, अगर आपको और कोई भी चीज़ के लिए टिप्स चाहिए तो इसको कमेंट में ज़रूर बताइए आपको इस चीज़ का टिप्स चाहिए तो मैं उसको भी लेकर आऊँगी। तो सबसे पहले आपको एक बर्तन लेना होगा, एक कटोरी ले लीजिएगा और एक इस तरह के प्लेट ले लीजिएगा। लेने के बाद में फ्रेंड ये तुरंत ही बनने वाला रेमेडी है, बिल्कुल भी आपका टाइम लगने वाला नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ हम चीनी लेंगे क्योंकि ची, चीनी थोड़ा सा मीठा होता है, क्योंकि अब चूहे भी बहुत समझदार हो गए हैं, वो जल्दी से कोई चीज़ को छूते नहीं हैं और छूते हैं तो उसकी महक से ही छूते हैं। तो आपको ऐसा बनाना है कि उसकी महक और जाए और वो उसको खाने लगे। तो फ्रेंड इसके लिए आपको इस तरह से थोड़ी सी चीनी लेनी है। लेने के बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, इसमें थोड़ा सा आपको आटा मिला लेना है। आप यहाँ चावल का आटा भी ले सकती हैं और गेहूँ का आटा भी ले सकती हैं। अगर आप चीनी ना लेना चाहें तो यहाँ आप गुड़ का भी यूज कर सकती हैं। बस आपको मीठा लेना चाहे बिस्कुट ले लीजिए, चीनी ले लीजिए, कुछ भी आप मीठा लेना है आपको वही आपको यहाँ ले लेना है। दोनों चीज़ को लेने के बाद में फ्रेंड आपको क्या करना है, अब क्योंकि फ्रेंड आटा रहेगा तो वो ज़्यादा खाने की कोशिश करेंगे, बिना आटे की अगर आप बनाएंगी तो वो नहीं खाएंगी बिल्कुल भी। तो आपको थोड़ा सा आटा चाहे गेहूं का या चावल का आपको इस तरह से इसमें ले लेना है। अब आपको फ्रेंड इसमें क्या डालना, आप इसमें आपको थोड़ा सा नमक डाल देना। बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा वरना आप समझ नहीं पाएंगे कि आपको इसमें क्या क्या डालना है। तो थोड़ा सा नमक इसमें आपको इस तरह से डाल देना है। अब इसको डालने के बाद में फ्रेंड आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा हमको निरमा डालना होगा क्योंकि इसको बहुत ही जहरीला बनाना है और स्वादिष्ट भी बनाना है, इसीलिए अब आपको इसमें
निरमा का यूज कर लीजिए। निरमा कोई भी आप ले सकती हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा इसमें निरमा लिया है और इसको बहुत ही ज़्यादा जहरीला बनाना है और जो भी बर्तन इसमें आप यूज कर रही हो उसको आप अच्छे से धुल कर रखिएगा। बिल्कुल भी आपको ऐसे नहीं रखना है, पहले अच्छे से धुल लेना दो तीन बार, उसके बाद ही आपको यहाँ रखना है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब इसमें थोड़ा सा मैंने निरमा डाल लिया है, आप कोई भी निरमा इसमें ले सकते हैं। लेने के बाद में अब आपको क्या करना है, पानी से इसे बिल्कुल भी नहीं गूंदना है। इसको थोड़ा सा हम अच्छा और महकदार बनाएंगे, जिससे जो चूहे इसको एक बार सूंघ ले, जो दोबारा इसको खाने ज़रूर आए। तो आप ऐसे ही इसको बनाइएगा। थोड़ा सा आपको कोई भी कच्चा दूध ले लीजिए या जो उबाल मतलब बॉयल हो चुके दूध है उसको भी आप यहाँ ले सकती हैं। लेने के बाद में थोड़ा सा इस तरह से इसमें डाल देना है। डालने के बाद में आपको अच्छे से इसको गूंद ले, जैसे हम आटा गूंदते हैं वैसे ही आपको इसको इस तरह से गूंद लेना। यहाँ थोड़ा सा मेरा जो होगा था थोड़ा सा गीला हो गया था, इसलिए मैं थोड़ा सा आटा इसमें और यूज कर लिया है, क्योंकि फ्रेंड इसको सूखा बनाना है, बिल्कुल भी इसको गीला नहीं करना है, इसकी गोलियां हमको बनानी है। इसीलिए फ्रेंड आपको इस तरह से इसको गूंद लेना है अच्छे से। देख सकते हैं फ्रेंड अच्छे से गुन गया है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, इसको और महकाने के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा आप इसमें घी का यूज कर लीजिएगा। घी का यूज करेंगी तो ये होगा फ्रेंड कि उस घी की जो महक होती है दूर दूर तक जाती है, तो जितने भी चूहे आसपास रहेंगे आप ये गोलियां रखेंगी तो वहाँ आएंगे ज़रूर, क्योंकि वो सूंघने लगेंगे तो सूंघते सूंघते जहाँ आपने ये गोलियाँ रखी वहाँ वो आ जाएंगे। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा आपको नहीं लेना है, बस आपको थोड़ा ही घी इसमें डाल देना है। ऊपर से डालने के बाद में फिर आपको इसको अच्छे से मिला देना है। मिलाने के बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, उससे पहले फ्रेंड आप लोग हमको कहाँ से देख रहे हैं, देश के किस कोने से देख रहे हैं, किस गांव से देख रहे हैं, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड आपके एक कमेंट से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मोटिवेट मिलता है कि हम अच्छे अच्छे वीडियो आप सबके लिए लेके आते रहेंगे। तो प्लीज़ फ्रेंड कमेंट में ज़रूर बताइए आपको ये टिप्स पसंद आई या नहीं आई। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अगर फुल वॉच करेंगे तो मेरी वीडियो और लोगों तक पहुंचेंगी। तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोग वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड आप आपको क्या करना है, जो आपने ये जो सेल रखा था उसको आपको क्या करना है, एक पेपर लेना है। ये देख सकते हैं फिर मैं थोड़ा सा आगे ही बोल रही हूँ और जो वीडियो में आ रहा है वो पीछे आ रहा है। ये देख सकते हैं आपको इस तरह से आपको ले लेना है। लेने के बाद में एक पेपर के अंदर आपको उसी तरह से रख देना। अब कोई मतलब गढ़ू चीज़ से इसको आपको खून लेना, बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लेगा।
ये
ये देख सकते हैं फ्रेंड थोड़ी देर में मैंने इसको खून लिया है, नीचे रखकर मैंने ऊपर इसको नहीं खूना है क्योंकि मैं इसको मेज़ पर खून रही इसीलिए ऊपर नहीं खूना, इसलिए मैंने नीचे खून कर इसको फिर ऊपर लेकर आऊँ। ये देखिए जितने इसके अंदर था वो बिल्कुल ही आप निकल चुका है। अब आपको क्या करना है, जो आपका ये ऊपर वाला हिस्सा है इसको फेंक देना, जो मसाले हैं उसे ही आपको यूज कैसे करना है फ्रेंड। आपको क्या करना है, इस तरह से लेना है और उसकी छोटी छोटी सी आपको लोइयाँ इस तरह से बना लेनी है।
आटे
देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह से आपको हाथों से इसकी लोइयाँ बना लेनी है और अब उसके अंदर इस तरह से मसाले भर देने हैं, देख सकते हैं। और फिर उसको इस तरह से गोलाई में आपको इसको कर लेना है। देख सकते हैं फ्रेंड जैसे हम पेड़ा बनाते हैं वैसे ही आपको गोल गोल लड्डू की तरह इसको बना लेना है। ऐसे ही इसमें चार लोइयाँ हुई थी, चारों को इसी तरह से आपको इसमें भरना है और फिर इसकी लड्डू इस तरह से बना लेना है।
इसको बनाने के बाद में फ्रेंड आप अपने हाथों को अच्छे से धुल लीजिएगा और अपने हाथों से भी बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ ग्लव्स भी पहन सकते हैं। अगर आपको लग रहा हो कि आपके हाथों में लग जाएगा तो आप यहाँ ग्लव्स का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इससे कुछ होता नहीं है फ्रेंड। ये कोई भी इसमें कांच की कुछ कंकड़ वगैरह नहीं है तो आप इसको हाथों से नॉर्मली कर सकते हैं। अगर ना मन हो तो आप इसको ग्लव्स पहनकर भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं फिर मैंने चारों को इस तरह से बना लिया है। जितना भी यहाँ वो रेमडी बच गई थी इसको आप चाहें तो दोबारा यूज कर सकते हैं। किसी भी डिब्बी में आप इसको भर कर रख दीजिए, जब आपको काम लगे तो आप इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड आपको दोबारा इसका मौका भी नहीं मिलेगा। एक बार खाकर ये बाहर ही जाकर रहेंगे, बिल्कुल भी आपके घर पर दोबारा मुड़कर भी नहीं देखेंगे। लेकिन आप रख लीजिएगा, जब आपको काम लगे तो इसका यूज कर लीजिएगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब ये रेमडी आपको कहाँ कहाँ रखनी है, जहाँ आपको लगता है कि आपके घर में बहुत सारे चूहे आता है मतलब आती हैं, वहाँ आपको इस चीज़ को रखना है। एक एक गोली आपको वहाँ रख देना। सबसे पहले आपको इसको किचन में ज़रूर किचन में रखना इसलिए ज़रूरी है कि फ्रेंड कि वहाँ खाने पीने का सामान होता है और जहाँ भी खाने पीने का सामान होता है वहाँ चूहिया ज़रूर आती हैं। तो आप इसे किचन में ज़रूर रखिएगा, अपने कमरे में, बाथरूम में, जहाँ जहाँ आपको लगे कि ये बहुत सारी चूहिया यहाँ आती हैं, और बर्तन के भी पास रख दीजिएगा, क्योंकि चूहिया बर्तन के पास भी बहुत आती हैं, तो आपको ये एक वहाँ भी इसको रख देना है। तो फ्रेंड ये इसको खाते ही चूहिया आपके घर में दोबारा मुड़कर नहीं देखेंगी। बहुत ही अच्छी और यूजफुल रेमडी है, आप लोग इसको ज़रूर कीजिएगा, आपके घर में बिल्कुल भी चूहिया नहीं आएंगी। मेरी वीडियो आप सबको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you video को देखने के लिए।